हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप घर पे अच्छे से होंगे। तो बच्चे लास्ट लेक्चर में हमने मेन तीन टॉपिक किए थे, ठीक है, जिसमें हमारा Types of matrices ten types हमने कंप्लीट कर ली थी। उसके बाद हमने इक्वालिटी ऑफ matrices टॉपिक को डिस्कस किया था। And then the last is exercise 3.1। आपके NCERT में एक छोटी सी एक्सरसाइज थी, ठीक है, जिसमें 10 क्वेश्चंस थे, वो हमने एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर ली थी। तो अभी तक हम इतना कंप्लीट कर चुके हैं मैट्रिक्स में। तो आज के लेक्चर में हम operations on matrices इस पे बात करेंगे। जैसे बच्चे नंबर्स पे कुछ ऑपरेशंस होते हैं ना, जैसे दो नंबर्स को आप कंबाइन करते हो, कैसे, कभी plus करके, कभी माइनस करके, कभी मल्टीप्लाई करके, कभी डिवाइड करके, कभी और भी ऑपरेशंस लगाते हैं, लाइक एलसीएम निकालना है, एचसीएफ निकालना है, ये सब ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है। तो नंबर्स पे जो आप ऑपरेशंस लगाते हो, सेम ऑपरेशंस वो आप matrices पे भी अप्लाई करते हो। जैसे यहाँ पर आपने जो सीखना है क्लास ट्वेल्थ में, addition of two matrices, subtraction of two matrices, scalar multiplication, कि किसी नंबर को हम मैट्रिक्स के साथ कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, and the last is the most important, that is multiplication of two matrices. तो ये मेन आपने फोर ऑपरेशंस सीखने हैं matrices के। फिर इनकी कुछ प्रॉपर्टीज भी होती हैं, उनको भी समझना है, राइट। तो देखिए हम शुरुआत करते हैं हम एडिशन से, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, ठीक है, दोनों मैं एक साथ आपको समझा देता हूँ। काफ़ी सिंपल है, बहुत ज़्यादा ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी। जैसे मैं आपको बोलूँ यार फाइव plus टू कितना होता है, what is five plus two, तो आप बोलोगे सर सेवन। तो जितनी ईजिली आप इस चीज़ को बोल पाए हो, इतना ही आसान है एडिशन और सब्ट्रैक्शन, इतना ही आसान है स्केलर मल्टीप्लिकेशन, सब इतना ही आसान है। Multiplication of two matrices में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है स्टूडेंट्स को, लेकिन मैं इस तरह से पढ़ाऊंगा कि आप ऐसे एकदम सीख जाओगे उसको, आज के लेक्चर में ही सीख जाओगे, ठीक है। तो देखें एडिशन और सब्ट्रैक्शन हम कैसे करते हैं। नंबर वन, नंबर वन देखो, दो matrices को अगर आपने plus करना है या फिर माइनस करना है, तो एक चीज का आप ध्यान रखें, नंबर वन, दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऑर्डर शुड बी सेम, ठीक है, order should be same, order दोनों का सेम होना चाहिए, पहले तो ये नोट कर लो। क्योंकि इसमें क्या है कि जब आप मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू matrices करोगे ना, तो उसमें ऐसा जरूरी नहीं कि दोनों का ऑर्डर सेम हो तभी वो मल्टीप्लाई हो सकती हैं, ऐसा जरूरी नहीं है। मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है कि ऑर्डर अगर उनका डिफरेंट भी है, एक टू बाई थ्री की है, दूसरी थ्री बाई टू की है, तब भी वो मल्टीप्लाई हो जाती हैं। लेकिन एडिशन और सब्ट्रैक्शन में दोनों matrices का ऑर्डर सेम होना चाहिए, पहले आपने ये मेन पॉइंट आपको याद रह-, रहना चाहिए, ठीक है। दूसरे नंबर पर how we can add, order तो सेम होना चाहिए सर, ओके, अब ऐड कैसे करते हैं, तो एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं, बहुत सिंपल है। देखिए अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स है टू बाई टू की ले लेते हैं, let it be five minus four three seven, और एक दूसरी मैट्रिक्स ले लेते हैं इसके साथ, सेम ऑर्डर की लेनी पड़ेगी, तो I am writing here ten three one six, तो आपको बोल दिया जाएगा इनको plus करो, ठीक है, तो ऐसे लिखना आपको सर जी ए plus बी। तो this is your first matrix, direct मैं लिख सकता हूं, अभी आपको समझाने के लिए यहां पर मैं ये वापस लिख रहा हूं matrices, आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हो। तो ऐड होने पर आपको एक नई मैट्रिक्स मिल जाएगी और उसका ऑर्डर भी वही होगा जो ऑर्डर इन दोनों matrices का है। तो देखो कैसे plus करना है, तो आपको सिंपली ये याद रखना है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड कर देना है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड कर देना है। कॉरेस्पॉन्डिंग का मतलब हो गया, जैसे ये 5 दिख रहा है आपको, तो ये 5 आपका फर्स्ट प्लेस पे है ए वन वन पे, तो यहाँ पर 10 है ए वन वन पे, बस इनको plus कर देना है। ऐसे माइनस फोर थ्री में plus हो जाएगा, 3 आपका 1 में plus हो जाएगा, 7 आपका 6 में plus हो जाएगा, दैट्स ऑल। इतना ईजी है addition of two matrices. Note रखने वाली यही बात है कि ऐड और सब्ट्रैक्ट आप तभी कर पा रहे हैं जब दोनों matrices का ऑर्डर सेम है। तो 5 and 10 15, minus four and three sir minus one, ठीक है, plus कर रहे हैं, 3 और 1 sir 4, 7 and 6 sir 13, that's all. तो जो आपको न्यू मैट्रिक्स मिलेगी आफ्टर एडिशन, उसका ऑर्डर भी वही होगा, इट इज ऑब्वियस जो प्रीवियस matrices का ऑर्डर था, यानी टू बाई टू, ठीक है। ये मैट्रिक्स भी आपकी टू बाई टू की और ये मैट्रिक्स भी आपकी टू बाई टू की। तो इन जनरल अगर हम लिखें तो यार हमारे पास कोई मैट्रिक्स है ए आई जे, ठीक है, इसमें हम कोई मैट्रिक्स plus कर रहे हैं जिसके एलिमेंट्स हैं लाइक दिस, इसका ऑर्डर अगर आपने एम बाई एन रखा है तो इसका ऑर्डर भी आपका एम बाई एन ही होना चाहिए। तो आपको जो न्यू मैट्रिक्स मिलेगी, मानो उसके एलिमेंट्स कुछ इस तरह से हैं और उसके बाद जो ऑर्डर आएगा वो एम बाई एन ही आएगा। तो how you can calculate this C I J? C I J simply you have to add A I J plus B I J. In generally आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर एडिशन किया है ऐसे ही सेम सब्ट्रैक्शन होता है, बस बीच में माइनस का साइन आ जाता है। मानो अब मैं यहाँ पे माइनस रख देता हूँ तो आपको जस्ट इनको माइनस करना है, ठीक है, और यहाँ भी माइनस आ जाएगा, यहाँ कोई नया एलिमेंट है कैसे करेंगे माइनस करके। तो एक माइनस की एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, ठीक है। तो ए माइनस बी अब मैं डायरेक्ट लिखता हूँ, यहाँ पर मैं ऐसे लिख लेता हूँ सर जी 2 3 माइनस 1 5 6 एंड 2। ये किस ऑर्डर की रखी मैंने, 2 रोज 3 कॉलम्स, तो इसका ऑर्डर क्या है टू बाई थ्री, ठीक है। अब जो मैंने बी मैट्रिक्स रखनी है उसका ऑर्डर भी यही होना चाहिए। तो लाइक मैंने यहाँ ले लिया 5 minus three two one minus six and seven, तो ये भी टू बाई थ्री की। तो जो आपको न्यू मैट्रिक्स मिलने वाली है उसका ऑर्डर भी टू बाई थ्री ही आएगा, ठीक है। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को माइनस कर दो, 2 minus five sir minus three, three minus minus three तो ये प्लस थ्री हो जाएगा, ध्यान रखना ये माइनस जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ, ठीक है। 3 minus minus three plus three sir six आ गया, minus one minus minus two sir it is minus three, five minus one sir it is four, six minus one sir it is five, two minus sorry six minus plus six ये ट्वेल्व हो जाएगा, sorry two minus seven sir it is minus five, that's all. तो इसका ऑर्डर भी कितना आ गया two by three, that's all. Addition and subtraction बहुत ईजी है। इसी के साथ scalar Multiplication मैं बता देता हूं। scalar Multiplication क्या होता है? scalar Multiplication का मतलब यार कोई नंबर आप मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना चाहते हो, यानी अगर आपको कोई मैट्रिक्स दे दी जाए, आपको बोल दिया जाए यार ए मैट्रिक्स ये है 2 3 माइनस वन एंड 0, तो आपको ऐसे बोलेगा find फाइव ए। तो फाइंड फाइव ए मतलब आप फाइव जो स्केलर फाइव एक स्केलर है उसको ए के साथ मल्टीप्लाई करना है। तो कैसे करना है, क्या सभी एलिमेंट्स के साथ करना है या सिर्फ एक ही एलिमेंट्स के साथ करना है, है ना, वो समझना है। तो कुछ नहीं है, ये जो फाइव है, ये जो फाइव है, ये सभी एलिमेंट्स के साथ आपको मल्टीप्लाई कर देना है, ऑल द एलिमेंट्स, ठीक है। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ पर आ गया माइनस फाइव, यहाँ पे आ गया zero, that's all. This is called scalar multiplication, very easy. कोई भी नंबर है वो सभी नंबर्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, जो भी matrices के अंदर जितने भी नंबर हैं वो स्केलर्स सभी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट इस पे कुछ प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, जैसे नंबर वन क्यूमुलेटिव लॉ, ठीक है। तो matrices इनको होल्ड करती हैं कि नहीं करती हैं। फिर एक आता है आपका एसोसिएटिव लॉ, इस पे बात कर लेंगे एसोसिएटिव लॉज। फिर हम बात कर लेंगे, अ, नंबर थ्री पे एडिटिव इनवर्स, उससे पहले बात करनी पड़ेगी एडिटिव आइडेंटिटी पे कि वो क्या होती है, ठीक है, आपको पता रहना चाहिए। नंबर फोर्थ हम बात करेंगे एडिटिव इनवर्स पे। ये सारी टर्म्स आपने एडिटिव आइडेंटिटी इनवर्स छोटी क्लासेस में पढ़ा होता है कहीं ना कहीं, ठीक है ना, फिर भी हम इसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। बच्चे कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है कि if you are combining two things और two numbers by any order the result will be same. अगर रिजल्ट सेम आता है तो इसका मतलब कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास दो नंबर हैं लेट टू एंड थ्री, तो मैं बोलूँ इनको plus करो, तो आपने किया टू प्लस थ्री, ठीक है। फिर मैं बोलूँ यार ऐसे करो थ्री प्लस टू, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा, आपको पता है। तो इसका मतलब two plus three equal to three plus two. तो हम क्या कर रहे हैं कि दो नंबर को कंबाइन कर रहे हैं बाय एनी ऑर्डर, कि टू थ्री करूं या थ्री टू करूं रिजल्ट सेम भी आता है। इसका मतलब कम्यूटेटिव लॉ होल्ड कर रहा है। ऐसा ही matrices में भी समझना है, क्या कम्यूटेटिव लॉ होल्ड करती है matrices under the operation addition. तो अगर एडिशन की बात करें तो बिल्कुल होल्ड करती हैं। ए plus बी किसके इक्वल होता है? बी प्लस ए के इक्वल होता है, ये आपको याद रखना है। कोई भी एग्जाम्पल लेके आप इस चीज को वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद एसोसिएटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ कहता है कि इसमें तीन ऑब्जेक्ट आ जाते हैं, यानी तीन नंबर्स आ जाते हैं, लाइक टू थ्री फोर, ठीक है। तो एसोसिएटिव लॉ कहता है कि किन्हीं दो को पहले कंबाइन करो, तो मैंने फर्स्ट और टू को कंबाइन कर लिया और इनको ऐड कर दिया, फिर मैंने बाद में थर्ड वाला नंबर इसमें ऐड किया, तो क्या वही रिजल्ट आएगा अगर मैं ऐसा करता हूं, कैसा कि भाई लास्ट के दो पहले ऐड करता हूं और बाद में पहला वाला उसमें ऐड करूंगा, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा। नंबर्स में जो है एसोसिएटिव लॉ होल्ड करता है अंडर द ऑपरेशन एडिशन। इसी तरह matrices को भी समझना है, तो if you have a three matrices A B C, तो अगर मैं पहले ए और बी को कंबाइन करता हूं यानी plus करता हूं और जो रिजल्ट आएगा बाद में उसमें सी ऐड करता हूं, क्या ये वही रिजल्ट आएगा अगर मैं ऐसा करूं, कैसा कि भाई लास्ट की दो matrices को मैं पहले ऐड करूं और बाद में मैं उसमें ए plus करूं, क्या रिजल्ट सेम आएगा? बिल्कुल सेम आएगा। तो एसोसिएटिव लॉ भी होल्ड करता है under the operation addition on matrices. Okay, अब यहां पर एक सब्ट्रैक्शन पे बात कर लेते हैं। सब्ट्रैक्शन के लिए मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, आप खुद वेरीफाई करें, जैसे एडिशन होल्ड करेगा क्या सब्ट्रैक्शन भी होल्ड करता है, तो आप कुछ एग्जाम्पल लेके इस चीज़ को समझ सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए होमवर्क है, करना जरूर, ठीक है। फिर आपको क्लियर हो जाएगा कि होल्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सब्ट्रैक्शन एडिशन होल्ड करता है, ठीक है। आगे बात करते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। ये क्या होती है एडिटिव आइडेंटिटी, या फिर आइडेंटिटी क्या चीज़ होती है? बच्चे आइडेंटिटी एक ऐसा नंबर है, आप उसको किसी के साथ भी ऑपरेट कर रहे हैं। मैंने ये नंबर हो सकता है, ये फंक्शन हो सकता है, ये मैट्रिक्स हो सकती है। तो अब यहाँ मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ हम identity matrix की बात करेंगे, एडिटिव वाली। तो एडिटिव identity matrix एक ऐसी मैट्रिक्स है जो किसी भी मैट्रिक्स में ऐड होके उसको कोई फर्क नहीं, मतलब उसको कोई इफेक्ट नहीं करती है। ऐसी कौन सी मैट्रिक्स है कि किसी दूसरी मैट्रिक्स में हम उसको ऐड करें और दूसरी मैट्रिक्स को कुछ भी ना हो, वो, वो सेम ही बनी रहे? तो ऐसी है नल मैट्रिक्स। देखो मैं एग्जांपल लेता हूं, सपोज करो, सपोज करो मैं यहाँ पे कोई मैट्रिक्स लिखता हूं थ्री फोर सेवन एट। अगर मैं इसमें नल मैट्रिक्स ऐड करूं, जीरो मैट्रिक्स इसमें ऐड करूं, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा? थ्री plus जीरो थ्री आ रहा है, फोर plus जीरो फोर आ रहा है, सेवन plus जीरो सेवन आ रहा है, एट plus जीरो एट आ रहा है, कोई फर्क पड़ा? जो मैट्रिक्स थी वही आ गई। तो एडिटिव आइडेंटिटी, आइडेंटिटी क्या होता है? आइडेंटिटी एक ऐसा वर्ड है जो किसी के साथ ऑपरेट होके उसको कोई फर्क नहीं डाल रहा है। दैट्स ऑल, बस इतना समझना आपको। तो एडिटिव आइडेंटिटी इन मैट्रिक्स आपका है नल मैट्रिक्स, ये याद रखिएगा, एमसीक्यू टाइप में आ सकता है, याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एडिटिव इनवर्स। अब एडिटिव इनवर्स यानी इनवर्स की बात हम तभी करते हैं, पहले हमें आइडेंटिटी का पता होना चाहिए, जो मैंने आपको बता दिया कि नल मैट्रिक्स एक एडिटिव आइडेंटिटी है। अब एडिटिव इनवर्स क्या हो गया कि दो ऐसी matrices को आप कंबाइन करो जिनका रिजल्ट आइडेंटिटी आना चाहिए। तो यहां एडिशन की बात हो रही है, तो ऐसे समझो कि दो matrices को आप plus करो, उनका जो आंसर है वो नल मैट्रिक्स आना चाहिए। ऐसी कौन सी दो matrices, सोचो। तो भैया वो दोनों एक दूसरे की अपोजिट मैट्रिक्स हैं साइन के हिसाब से। कहने का मतलब अगर मैं कोई मैट्रिक्स लेता हूं टू थ्री फोर फाइव, इसमें मैं plus करूंगा कौन सी मैट्रिक्स, इसमें plus करूंगा कौन सी मैट्रिक्स, इसी के अपोजिट साइन की, यानी कौन सी, minus two, minus three, minus four and five, minus five. अब करो इन दोनों को plus, सामने दिख रहा है इन दोनों को plus करोगे तो क्या रिजल्ट आएगा, आएगा ना नल मैट्रिक्स। समझना यह है कि if you add two matrices and your result is zero, it means A and B are additive inverse of each other. अब जीरो क्या है, नल मैट्रिक्स है। ओके, तो यहां पर आपने ऐसे समझना है कि if A is any matrix, if A is any matrix then its additive inverse, then its additive inverse is minus A, that's all. बस ये समझ, क्योंकि आगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी आएगा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो आपको सिर्फ आइडेंटिटी का कंसर्न होना चाहिए कि इस मैट्रिक्स को और इस मैट्रिक्स को ऐड करके अगर मेरा एडिटिव आइडेंटिटी आ रहा है तो वो दोनों एक दूसरे की इनवर्स होंगी, ये इसका डेफिनेशन होता है, ठीक है बच्चा। तो ये चार चीजें थी छोटी-छोटी, commutative law, associative law, additive identity and additive inverse. ये मैंने किस पे बात की, under the operation addition. Subtraction आपके लिए रख रहे हैं, सोचना, एग्जाम्पल्स लेना, देखना ये लॉज होल्ड करते हैं या नहीं। ओके डियर, नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा, नेक्स्ट आपके पास आ जाएगा multiplication of two matrices. That is very very important. Multiplication of two matrices is the main topic of this whole chapter. How we can multiply two matrices, multiplication of two matrices. एक मैं आपको एडवाइस करना चाहता हूँ, मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू matrices का एक थ्योरी सा लिखा हुआ है आपकी NCERT में। टॉपिक है मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू matrices, नीचे थोड़ा थ्योरी लिखा हुआ है, कुछ एग्जाम्पल से समझाया हुआ है कि हम कैसे मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं। वो थ्योरी भी एक बार आप पढ़ लीजिए, बस उस थ्योरी का कंक्लूजन ही मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है। उस थ्योरी में ऐसा कि दो फ्रेंड हैं, कुछ पेन खरीद रहे हैं, कुछ नोटबुक खरीद रहे हैं, फिर उनकी अपनी एक कॉस्ट है, फिर टोटल एक्सपेंडिचर निकाला हुआ है और नथिंग एल्स। तो वही चीज़ को मैं यहाँ पे कंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है। तो how we can multiply two matrices, ध्यान दे। सबसे पहले तो एक कंडीशन को याद रखना, आप वैसे ही दो matrices को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते किसी भी ऑर्डर के, ऐसे ही मल्टीप्लाई कर दो, नो। इसके लिए कंडीशन होती है एक। जैसे मैंने एडिशन और सब्ट्रैक्शन की क्या कंडीशन बताई, आप दो matrices को आप तभी ऐड कर सकते हो, उसकी क्या कंडीशन है, उन दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए। इसी तरह से आप दो matrices को जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उस पर एक बड़ी खतरनाक कंडीशन है जो हमेशा बच्चा भूल जाता है, बहुत से बच्चे भूल जाते हैं। तो उस कंडीशन को आपको याद रखना है। क्या कंडीशन है, देखो, number one, number of columns of first matrix, number of columns of first matrix is equal to number of rows of second matrix. बस ये कंडीशन। मैंने देखा है मल्टीप्लिकेशन बच्चे सीख लेते हैं, लेकिन जब आप मल्टीप्लाई करने लगते हो, कुछ ऐसी matrices होती हैं जो एक कंडीशन फॉलो ही नहीं कर रही होती, फिर भी आप मल्टीप्लाई करने लग, लग जाते हो। अरे मल्टीप्लाई आप पहले तभी स्टार्ट करो, उसको देख लो क्या ये कंडीशन फॉलो हो रही है। अब यहाँ मैं इसको एग्जाम्पल से समझाता हूँ, ध्यान से सुनो।
Number of columns of first matrix, मानो आपकी फर्स्ट मैट्रिक्स है ए, इसका कुछ ऑर्डर रख लेते हैं, let its order is three by two. मैं इसको मल्टीप्लाई करना चाहता हूं बी मैट्रिक्स के साथ, ये डॉट मैंने तो मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मैं इसको बी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करना चाहता हूं और बी मैट्रिक्स का ऑर्डर मैंने रखा है three by four. Can I multiply? बस ये सोचो आप, कैन आई मल्टीप्लाई? तो सबसे पहले आपको क्या देखना है, या जो फर्स्ट नंबर पर मैट्रिक्स रखी है इसकी कॉलम्स कितनी है? सर इसकी टू कॉलम्स है। और जो सेकंड नंबर पर मैट्रिक्स रखी है इसकी रोज कितनी है? सर थ्री रोज है। भाई ये दोनों नंबर सेम होने चाहिए। देखो ना, number of columns of first matrix equal to number of rows of second matrix, they should be same. तो ये सेम नहीं है, इसलिए इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो पॉसिबल नहीं है, नॉट पॉसिबल। बस इस चीज़ का ध्यान रखना। इसमें बड़े अच्छे अच्छे एमसीक्यूज भी बन जाते हैं और मिसलेनियस एक्सरसाइज में बड़े प्यारे क्वेश्चन भी हैं इसी मल्टीप्लिकेशन के इस कंडीशन के ऊपर। ओके डियर, अब देखो यहाँ पर if I take a matrix A and its order is two by three and I am going to multiply it with B matrix and its order is three by four, can I multiply? Can I multiply? Check it. Yes, I can multiply. Why? The number of columns of first matrix is equal to number of rows of second matrix. यार ऑर्डर में ये तो पता है ना, जो पहले लिखा होता है वो रोज होती हैं, दूसरे नंबर पर कॉलम्स होती हैं। जैसे किसी मैट्रिक्स का अगर ऑर्डर एम क्रॉस एन है तो एम क्या होता है नंबर ऑफ रोज, एन क्या होता है नंबर ऑफ कॉलम्स। तो थ्री क्या है number of columns of first matrix और थ्री क्या है ये number of rows of second matrix. तो यहां पर भाई ये दोनों नंबर सेम है। इन शॉर्ट ये जो अंदर दो नंबर दिख रहे हैं ना, ये सेम होने चाहिए हमेशा, तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, नहीं तो मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल नहीं होती। तो यहां पर आपके पास जो न्यू मैट्रिक्स आएगी, जो न्यू मैट्रिक्स आएगी मानो उसका नाम हम सी रख लेते हैं, तो इसमें भी एक बड़ी, अ, प्यारा नोट बन जाएगा कि जो न्यू मैट्रिक्स आपकी आती है उसका ऑर्डर आप पहले से बता सकते हो बिना मल्टीप्लाई किए, पहले से आप बता सकते हो। वो क्या होता है, ये जो लास्ट इसका फर्स्ट नंबर है ना, यानी इसकी फर्स्ट वाले की रोज और लास्ट वाले की कॉलम्स, यही इसका ऑर्डर बन जाता है न्यू मैट्रिक्स का, यानी टू बाई फोर इसका ऑर्डर बन जाएगा। अब देखो इसको जनरलाइज करता हूं, मानो आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए, इसका ऑर्डर है एम क्रॉस एन और इसको मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं बी मैट्रिक्स के साथ, तो यहां पर एन लिखना बहुत जरूरी है अगर मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल करनी है। तो एन बाई पी कर दिया मैंने, तो फर्स्ट मैट्रिक्स की कितनी कॉलम्स हैं, एन कॉलम्स हैं। सेकंड मैट्रिक्स की रोज कितनी, एन रोज हैं, सेम है, मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, हो जाएगी मल्टीप्लिकेशन, ये दोनों बस सेम होने चाहिए। हो गया सेम, चलो मल्टीप्लाई कर दो। जब मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको क्या मिलेगा, आपको एक मैट्रिक्स ही मिलेगी, मानो उसका नाम सी रख दिया मैंने, सी मल्टी सी मैट्रिक्स मेरे को मिल गई। अब इस मैट्रिक्स का ऑर्डर आप पहले ही बता सकते हो, चाहे आपने मल्टीप्लाई नहीं भी किया। वो क्या होता है, फर्स्ट मैट्रिक्स की जितनी रोज होती हैं, यानी एम है यहां पर, और सेकंड की जितनी कॉलम्स होती हैं, ठीक है, ये एक्सट्रीम वाले, एक्सट्रीम वाले जो दो नंबर आपको दिख रहे हैं, ये न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर बन जाता है। तो इसको क्या बोलेंगे आप, M cross P, that's all.
ठीक है, और एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, फिर, अ, मल्टीप्लाई करेंगे उसके बाद। मानो यहाँ पर मैंने थ्री लिख दिया, यहाँ पे फोर लिख दिया, फिर मैं यहाँ बी लिख रहा हूँ, यहाँ मैंने फोर लिख दिया, यहाँ पे टू लिख दिया। मल्टीप्लिकेशन क्या पॉसिबल है? यस सर, फर्स्ट की जितनी कॉलम्स हैं सेकंड की उतनी रोज हैं, यस मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। तो न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा? न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा सर? थ्री बाई टू। तो इसकी जितनी रोज हैं, इसकी जितनी कॉलम्स हैं, वो न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर बन जाते हैं, यानी थ्री बाई टू की मैट्रिक्स हमें मिलने वाली है। इसको मैं काफ़ी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, रीज़न यार इस ऑर्डर पे काफ़ी एमसीक्यूज आपको मिलेंगे, एंट्रेंस पर्पस से भी, अ, एमसीक्यूज इस पे आ जाते हैं, ठीक है ना, और आपके एनसीईआरटी की मिसलेनियस में भी एमसीक्यूज इसके हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ जाओ। अब हम एग्जाम्पल लेके दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अभी तक हमने ये समझा कि हम किन matrices को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब हम एग्जाम्पल लेंगे और मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे। देखो छोटी-छोटी matrices लेते हैं दो। पहले ए मैट्रिक्स, मैं डायरेक्ट एग्जाम्पल ले रहा हूं, फिर इसको जनरलाइज करूंगा। ए मैट्रिक्स तो इसमें, अ, टू बाई टू की रखते हैं या, ठीक है, टू बाई टू की। दूसरी भी टू बाई टू की लेता हूं ताकि आराम से आपको समझ आ जाए। फाइव सेवन टू, चलो थ्री कर देते हैं, it is nine, that's all. Now I am going to multiply these two matrices, very simple बच्चे। इसमें मल्टीप्लिकेशन में क्या करना है, ये साइन याद रखना, ये देखो ये, ये जो बना है इस चीज़ को याद रखना। सर ये क्या है भाई, ये रो है और ये कॉलम है, ये साइन याद रखना ऐसे रो कॉलम। तो जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेसिकली जो रो वन है वो कॉलम वन से मल्टीप्लाई होगी तो एक नया एलिमेंट बनता है। इसको मैं यहाँ साइड में ऐसे लिखता भी जाऊंगा न्यू मैट्रिक्स के लिए। आपको क्या करना है, रो वन को कॉलम वन से मल्टीप्लाई करना है, यानी जो पहले मैट्रिक्स लिखी हुई है उसकी रो वन को पकड़ो और कॉलम वन से मल्टीप्लाई कर दो। सर मल्टीप्लाई कैसे करना है, कॉरेस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करना है और बीच में एडिशन का साइन चलता है। देखो अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ आर वन और सी वन, और इसको मैं हाईलाइट भी कर लेता हूँ। देखो इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा इसके साथ, हाउ, फर्स्ट विद फर्स्ट, ये गाना गाओ, song, sing a song, first with first, second with second, third with third, fourth with fourth, ऐसे चलता है। अब यहां पर तो सेकंड तक ही जाना है क्योंकि यहां पर दो दो एलिमेंट्स ही हैं रो कॉलम में। तो first with first, second with second. बच्चे जो गलती करते हैं वो उसमें क्या है कि फर्स्ट विद फर्स्ट और फर्स्ट को ही सेकंड के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, सबसे बड़ी मिस्टेक यही है। इसलिए मैं तो हमेशा कहता हूं यार गाना गाओ, उसमें कोई बुराई नहीं है। क्या जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो ऐसे बोलो first with first, second with second, कोई गलती नहीं लगेगी। तो देखो कैसे, टू इंटू फाइव, थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूं अभी फिलहाल, बाद में इसको शॉर्टकट में ले जाएंगे। टू इंटू फाइव यानी फर्स्ट विद फर्स्ट मल्टीप्लाई हो गया, बीच में plus चलता है, फॉर्मूले का आप समझ लो कि आपको बीच में plus डालना है, ठीक है। Second with second, okay, हो गया। तो गलती कहाँ लगेगी, फर्स्ट विद फर्स्ट और फर्स्ट कोई सेकंड के साथ कर दोगे जल्दबाजी में, तो वो नहीं करना है। First with first, second with second. तो एक नया एलिमेंट बन चुका है न्यू मैट्रिक्स का। तो यहाँ मैंने लिखा आर वन सी वन, ये मैंने कर दिया। तो जो आपकी रो वन है ना, ये जो रो वन, इसको तब तक नहीं छोड़ना जब तक सभी कॉलम के साथ मल्टीप्लाई ना कर दो। रो वन को पकड़ा है तो रो वन में ही चलना है। तो अभी न्यू एलिमेंट में बनाने वाला हूं और यहां मैं बगल में लिख रहा हूं कि आर वन को अब मैं सी टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। सेम पैटर्न से मल्टीप्लाई करते जाना है, सेम पैटर्न से। तो भैया ये रो वन को हमने पकड़ा हुआ है, इसको अब मैं कॉलम टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, वही गाना गाना है, first with first, second with second. तो टू इंटू सेवन plus बीच में रहेगा three into nine, that's all. R one ने दोनों कॉलम्स के साथ मल्टीप्लिकेशन ले ली है, आर वन ने दोनों कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन ले ली है, रो वन का काम खत्म हो गया है। अब रो वन की कोई जरूरत नहीं है, हमारी कॉलम्स यहां पे खत्म हो गई हैं। अब आपने आ जाना है रो टू में, तो आपने अब इस रो टू को पकड़ लेना है। पकड़ो रो टू को, दिस रो टू, सेम गाना गाना है, first with first, second with second. तो भैया ये आपकी रो टू और ये आपकी कॉलम वन। अब ये होने वाला है, this is row two and this is column one. Same pattern से मल्टीप्लाई करना है, फर्स्ट विद फर्स्ट, देखो मल्टीप्लाई डायरेक्ट भी मैं लिख सकता हूं, अभी आगे लिखेंगे, अभी ये समझाने के लिए बता रहा हूं। First with first, second with second, six into three, six in first with first, first को सेकंड के साथ मत कर देना, first with first, second with second. Next, अब इसी, इसी रो को आपने लास्ट जो सेकंड कॉलम है इसके साथ करना है। कैसे आएगा सर जी, रो टू को कॉलम टू से मल्टीप्लाई करना है, दैट्स ऑल। अब कैसे आएगा, first with first, second with second, that's all. ये हो गया मल्टीप्लाई। तो बस इन नंबर को प्लस माइनस कर लेना है। तो मेन तो मल्टीप्लिकेशन आपको ऐसे ही करना है, टू बाई टू की है, थ्री बाई थ्री की है, किसी भी ऑर्डर की आ जाए। पहले तो देखो कंडीशन, क्या मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है, इफ यस तो ऐसे करना है, ये साइन याद रखना, रो विद कॉलम मल्टीप्लिकेशन चलता है। आई होप इसके आगे आप इसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं, काफी सिंपल है। फाइव टू ज़ा टेन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो यहाँ पे नाइनटीन आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, प्लस कर लो सर, ये आ गया इलेवन और ये आ गया फोर, फोर्टी वन। सर यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी, यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी और यहाँ पर आ गया एटीन, सर माइनस टू। सर यहाँ पर आ गया माइनस ट्वेंटी एट, ठीक है, ये माइनस ट्वेंटी एट बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका फिफ्टी फोर। तो भाई ट्वेंटी एट में से फिफ्टी फोर माइनस कर दो सर, ट्वेंटी सिक्स आ गया प्लस का, दैट्स ऑल। तो न्यू मैट्रिक्स का order two by two, two by two आया था क्योंकि इसका ऑर्डर था टू बाई टू, इसका ऑर्डर था टू बाई टू, तो इसका फर्स्ट इसका लास्ट देखो इसका ऑर्डर बन गया, वो तो बनना ही है। अब हम थ्री बाई थ्री की एग्जाम्पल लेते हैं, काफी इंटरेस्टिंग है। देखो I am taking a matrix A, चलो अब डायरेक्ट लिख लेते हैं, ए बी मैं फाइंड कर रहा हूँ, थ्री बाई थ्री का लेता हूँ, नंबर अब नेगेटिव लेते हैं ज़्यादा, minus one, zero, minus two, three, four, minus five, two, minus one, five, ठीक है। इसको मैं बी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करूंगा, let it be three And, uh, minus two, four, minus one, minus seven, two, minus three, four and minus six, that's all. How we can multiply, यहाँ मैं लिख देता हूँ इन जनरल होगा क्या, रो वन कॉलम वन के साथ मल्टीप्लाई होगी, ठीक है, ये रो वन किसके साथ मल्टीप्लाई होगी, कॉलम वन के साथ मल्टीप्लाई होगी, ओके। फिर इसी रो वन ने किससे मल्टीप्लाई करना है, कॉलम टू के। इसी रो ने किसके साथ मल्टीप्लाई, मल्टीप्लिकेशन लेनी है, कॉलम थ्री के साथ। तो रो वन को तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक सभी कॉलम के साथ आप मल्टीप्लाई नहीं कर देंगे, क्योंकि आपने रो वन को पकड़ा है तो फिर रो वन में ही चलना है न्यू मैट्रिक्स के अंदर। देखो ऐसे ही चलेगा, ये रो वन आ गई and this is column one. कैसे करना है multiply, first with first, second with second, third with third, ये याद रखो। अब मैं मल्टीप्लिकेशन थोड़ी सी डायरेक्ट कर रहा हूं, माइनस वन इंटू थ्री ये आएगा मेरा माइनस थ्री, फिर zero into minus this is zero, sir minus two into minus three it is plus six. तो एक एलिमेंट बन गया, यानी आर वन और सी वन हो गया। अब इस आर वन को सी टू के साथ मल्टीप्लाई करो इसके साथ, first with first, second with second, third with third. चलिए यहां पर आ जाएगा आपका टू, ठीक है, टू, फर्स्ट विद फर्स्ट हो गया, जीरो के साथ जीरो आ जाएगा, second third with third sir ji minus eight, okay. अब ला-, रा-, आर वन लास्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन होने वाली है, कैसे आएगा sir, minus four sir zero sir six two sir twelve, sign का ध्यान रखना। तो रो वन ने सभी कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन कर लिया, ठीक है, रो वन ने सभी कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन कर लिया। अब रो टू का नंबर आ गया, ये आपकी रो टू आ गई। सेम पैटर्न से तीनों कॉलम के साथ मल्टीप्लाई कर दो। यानी अभी आप करने वाले हैं सर जी रो टू को कॉलम वन से करना है, रो टू को कॉलम टू से करना है, रो टू को कॉलम थ्री से करना है। करो multiply, sir three into three sir nine, sir minus four plus fifteen. I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। अब this with second column, three to ज़ा सिक्स, first with first, second with second, twenty eight, third with third, sir ji minus twenty. अब इसने लास्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लिकेशन लेनी है, सर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ओके। अब आपका लास्ट रो आर थ्री ने तीनों कॉलम को मल्टीप्लाई करना है। हाउ सर, टू थ्री ज़ा सिक्स, सर वन फिफ्टीन, समझ आ रहा है ना। First with first, second with second, third with third, बस ये ध्यान रखना। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे, सेम रो कॉलम टू कैसे चलेगा sir, minus four plus seven, five four ज़ा ट्वेंटी। अब लास्ट विद लास्ट, टू फोर ज़ा eight, minus two and minus thirty, that's all. आगे इनको सिंप्लीफाई कर लेना। एक तो ये साइन याद रखना, row column and corresponding element, first with first, second with second and third with third. Okay dear, अब एक क्वेश्चन में बच्चों को प्रॉब्लम आती है वो करता हूँ। देखो फाइव सिक्स सेवन ये रो मैट्रिक्स है, एट टू नाइन ऐसे ले लेता हूँ, ये कॉलम मैट्रिक्स आ गई। तो इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं समटाइम, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी, इसको देखो ध्यान से। रो विद कॉलम, तो इसमें एक ही रो है और एक ही कॉलम है, यानी इसमें एक एलिमेंट बनेगा। आप इसको आप ऐसे दूसरी तरह से समझो कि जब आप मल्टीप्लाई कर रहे हो तो न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा ये पहले ही जान लिया करो। जैसे आपके पास ए मैट्रिक्स है, इसका ऑर्डर क्या है, रो वन है इसमें और कॉलम कितनी है थ्री, और जो आपकी दूसरी मैट्रिक्स है बी, इसकी रो है थ्री और कॉलम, मल्टीप्लिकेशन तो पॉसिबल है ही है, लेकिन जो न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होगा वन बाई वन। तो कई बार बच्चे थ्री बाई थ्री ऑर्डर लिख देते हैं, तो गलती नहीं करनी है, मैं बोल रहा हूँ इस कंडीशन पे बड़ी सारी मिस्टेक्स होती हैं बच्चों से, तो भाई ये कंडीशन का ध्यान रखना। यहाँ पर वन बाई वन की मैट्रिक्स बनने वाली है। फाइव एट ज़ा फोर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री। बस इनको आप plus कर लो तो एक सिंगल एलिमेंट बनेगा, ये वन बाई वन की मैट्रिक्स होगी। अब इसी में गलती क्या लगती है, गलती ये होती है, देखो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो हमने मैट्रिक्स कॉलम मैट्रिक्स दूसरे नंबर पर रखी थी, अब इसको मैं पहले नंबर पर रख रहा हूँ, ठीक है। कैसे, कोई भी मैट्रिक्स ले लेते हैं, मानो minus two three minus four ले लेता हूँ, और दूसरे नंबर पर मैं रो मैट्रिक्स लिखता हूँ, let it be five two and minus three. अब करो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करने से पहले याद रखना यार ऑर्डर क्या होगा। अब बताओ फर्स्ट मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या है, three rows one column, first matrix का ऑर्डर है three by one. Second matrix का ऑर्डर क्या है, one by three, one by three. Multiplication possible है, यस सर, ये दोनों सेम है, पॉसिबल है। तो न्यू मैट्रिक्स का ऑर्डर कितना होगा, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स बनेगी, थ्री बाई थ्री की, इसमें थ्री बाई थ्री की बनेगी, ठीक है। तो इसमें क्या है कि रो वन में एक ही एलिमेंट है, कॉलम वन में एक ही एलिमेंट है, तो रो वन कॉलम वन से मल्टीप्लाई होके तो हमें बस माइनस टू और फाइव को करना है, तो माइनस टेन आ जाएगा। अब इसने सेकंड के साथ करना है तो plus नहीं करना इसको, ये एक नया एलिमेंट बनने वाला है, यानी कुछ इस तरह से कर रहे हैं आप, रो वन को आपने कॉलम वन से कर दिया हुआ है तो ये आ गया। अब रो वन ने कॉलम टू से करना है तो कॉलम टू में सिर्फ टू बैठा हुआ है, तो यहां पर आएगा आपका माइनस फोर। अब इसी रो ने कॉलम थ्री से करना है, यानी रो वन ने कॉलम थ्री से करना है, तो row one with column three, तो इट इज सिक्स। तो कई बच्चे क्या करते हैं, बस इनको ऐसे plus में लिख देते हैं, बस वहीं गड़बड़ हो जाता है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स चल रही हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉलम में आपने चले जाना है, रो सेम ही चल रही है। अब ये थ्री को पकड़ो और सेम पैटर्न से तीनों को कर दो, ठीक है। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब इसको पकड़ो, तीनों कॉलम के साथ कर दो। Sir it is minus twenty, it is minus eight and it is twelve, that's all. तो ये आ गए ना थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स। तो ये जो रो एंड कॉलम मैट्रिक्स हैं, ये दोनों तरफ से मल्टीप्लिकेशन एकदम परफेक्ट कर लेना, इसमें कोई गलती नहीं लगनी चाहिए। बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं आपकी एक्सरसाइज जो 3.2 हमने कंप्लीट करनी है, उसमें बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, सारी एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करेंगे। तो अभी हम, अ, देख लेते हैं यार ऑपरेशंस, इसमें कुछ प्रॉपर्टीज है वो देख लेते हैं। सबसे पहले कम्यूटेटिव, क्या मल्टीप्लिकेशन कम्यूटेटिव है? No. A B is not equal to B A in general, ये दोनों बराबर नहीं होते हैं। कोई एग्जाम्पल आ जाए तो बराबर हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ये दोनों बराबर नहीं होते हैं, ये ध्यान रखें। Number three, number two, associative, associative law. क्या ये एसोसिएटिव लॉ होल्ड करते हैं? बिल्कुल, एसोसिएटिव लॉ ये होल्ड करते हैं। यानी ए बी सी है, पहले दो को मल्टीप्लाई करो, जो रिजल्ट आएगा उसको सी के साथ मल्टीप्लाई करो, और अगर आप पहले ए को रहने दो साइड में, पहले बी सी को मल्टीप्लाई करो, फिर जो रिजल्ट आएगा वो ए के साथ मल्टीप्लिकेशन करो, इनका रिजल्ट सेम आता है। कम्यूटेटिव लॉ होल्ड नहीं करता, लेकिन एसोसिएटिव लॉ होल्ड करता है, प्रोवाइडेड कि मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल होनी चाहिए, यानी जो कंडीशन है मल्टीप्लिकेशन की वो तो फॉलो होनी चाहिए। नंबर थ्री, इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ की बात करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या होता है कि जैसे बाहर एक्स लिखा है और अंदर वाई plus जेड है, तो आप कैसे करते हो सर जी, एक्स वाई और एक्स जेड, इसी को डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहते हैं। एक्स को आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, मल्टीप्लिकेशन में डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड करता है, यानी मल्टीप्लिकेशन ओवर एडिशन इज डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। यानी ए है अंदर है ब्रैकेट में बी plus सी, अब कैसे करेंगे, A B plus A C, ये ओके है, ये होल्ड करता है, ठीक है, ये होल्ड करता है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ होल्ड करता है। अब यहां पर एक और नोट मैं आपको बताऊं, देखो प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा है कि जब आप दो नंबर को मल्टीप्लाई कर रहे हो, अगर रिजल्ट आ रहा है zero, you are multiplying two numbers and their result is zero, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि कम से कम इसमें से एक तो जीरो है ही, जहां फिर एक्स जीरो होगा, जहां वाई जीरो होगा, कम से कम एक तो जीरो है। लेकिन matrices में ऐसा जरूरी नहीं है कि किसी एक का जीरो होना जरूरी है, चाहे रिजल्ट उनका नल मैट्रिक्स आता हो। यानी यहां पर अगर मैं बात करूं, यहां पर अगर मैं बात करूं, वेट अ मिनट, यहां पर अगर मैं बात करूं कि if I have two matrices and their result is zero, I am multiplying two matrices and their result is zero, it is not necessarily कि ए या बी में से किसी एक का जीरो होना जरूरी है, ठीक है। इट इज नॉट नेसेसरली कि ए जीरो होगा, इट इज नॉट नेसेसरली, जहां फिर बी जीरो होगा, ये जरूरी नहीं है, इट इज नॉट नेसेसरली। तो इस पे क्वेश्चन मार्क डालते हुए एक एग्जाम्पल लेते हैं कि सर कैसे। देखो मैंने यहां पर कोई मैट्रिक्स ली, लाइक थ्री जीरो लेते हैं इसका, जीरो थ्री जीरो जीरो, ठीक है। फिर एक दूसरी मैट्रिक्स ले लेते हैं बी, लाइक मैंने यहाँ रख ली, अ, जीरो, यहाँ पे रख लेते हैं जीरो, नहीं यहाँ कोई नंबर रख लेता हूँ फाइव जीरो, ठीक है, यहाँ पे सारे जीरो कर देते हैं। क्या ए नल मैट्रिक्स है? नो, देखो इसमें थ्री एक नॉन जीरो नंबर आ रहा है। क्या बी नल मैट्रिक्स है? नो, इसमें भी फाइव आ रहा है, ये भी नॉन जीरो मैट्रिक्स है, नल मैट्रिक्स नहीं है। अब मैं इनको मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ, अब मैं इनको मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ। मैंने लिखा जीरो थ्री जीरो जीरो और मैंने लिखा बी। मल्टीप्लिकेशन तो पॉसिबल है, दोनों टू बाई टू की मैट्रिक्स लिए। Now I am going to multiply. Row को मैंने किया कॉलम के साथ मल्टीप्लाई, सर ये जीरो आ गया, सर ये जीरो आ गया। फिर रो को मैंने किया नेक्स्ट कॉलम के साथ, सर जीरो आ गया, जीरो आ गया। फिर मैंने इसको किया इसके साथ, सर ये जीरो आ गया, सर ये जीरो आ गया। फिर मैंने इसको किया इसके साथ, सर ये जीरो आ गया, जीरो आ गया। क्या रिजल्ट आया बताओ ना?
आगे सारे एलिमेंट जीरो, बिल्कुल। क्या कंक्लूजन है कि यार दो matrices को आप मल्टीप्लाई कर रहे हो और आपका रिजल्ट आ रहा है नल मैट्रिक्स, तो ये जरूरी नहीं है कि उसमें से कोई एक जीरो हो या दोनों जीरो, वो दोनों नॉन जीरो भी हो सकती हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान में रखना। ओके डियर, तो आज के लेक्चर में हम मल्टीप्लिकेशन ही रखेंगे, plus जो ऑपरेशंस पीछे की अपने एडिशन सब्ट्रैक्शन। नेक्स्ट लेक्चर में हम exercise 3.2 के सभी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं।